ओम शान्ती आज 11 डिसेंबर 2023 के बाबा के अनमोल मदुर महावाख के सुने के आज की मुर्ले में बाबा कहे सेकंड में जीवन मुप्ती ये जो गायन है इस समय का है और इसका अनुभो करने के लिए उसकी विदी है के घर ग्रहस्त में रहते हुए कमलफूल समान बनना पवित्रता को जीवन में धारन करना तब सेकंड में जीवन मुप्ती का अनुभो कर सकेंगे बाबा कहे यही गायन है राजा जनक ने सेकंड में जीवन मुप्ती को प्रत्त किया दूसरा आधार बाबा ने बताया है कि बच्चे जीवन मुप्ती को अनुभो करने के लिए देहि सहित दे के सर्व संबंधों को भूल स्वयम को आत्म निश्चय करो और बाब को याद करो तो सेकंड में जीवन मुप्ती का अनुभो कर सकते हैं जैसे ही इस स्थिती में स्वयम को स्थित किया कि एक सेकंड में जीवन मुप्त स्थिती का अनुभो करते हैं दूसरी बात बाबा कहे तुम सब को जीवन मुप्ती का मंत्र देने वाले सत गुरु के बच्चे गुरु हो आज बाबा ने बच्चों को टाइटल दिया कि तुम सत गुरु के बच्चे गुरु हो और ये टाइटल भी क्यों दिया बाबा ने, तो बाबा कहे कि तुम ईश्वर के बारे में कभी भी जूठ नहीं बोल सकते हैं, इसे लिए तुम सत्गुरु के बच्चे गुरु हो तो सुनते हैं आज के बाबा के अनमोल मधुर महावाक्यत, ओम शांती, मीठे बच्चे, तुम सब को जीवन मुक्ती का मंत्र देने वाले सत्गुरु के बच्चे गुरु हो तुम ईश्वर के बारे में कभी भी जूठ नहीं बोल सकते हैं आज की मुरले से प्रश्ण है, सेकंड में जीवन मुक्ती प्राप्त करने की विधी और उसका गायन क्या है उत्तर, सेकंड में जीवन मुक्ती प्राप्त करने के लिए प्रवरत्ती में रहते कमल फूल समान पवित्र बनू सिर्फ, बाब खे सिर्फ इस अंतीम जन्म में पवित्रता की प्रतिज्या करो तो जीवन मुक्ती मिल जाएगी इस पर ही राजा जनक का मिसाल गाया हुआ है कि ग्रहस्त व्योहार में रहते एक सेकंड में प्रतिज्या के आधार पर जीवन मुक्ती प्राप्त की राजा जनक की कहानी तो सबको मालूम ही होगी कि जब अश्टा वकर ने उसको ज्यान दिया सेकंड में जीवन मुक्ती कैसे प्राप्त करना है तो घोड़ा मंगाया और जैसे ही राजा घोड़े पर चड़ने गया एक पैर घोड़े पर था, एक पैर जमीन पर था और उसी वक्त अश्टा वकर ने पूछा, राजन, हैरो, इस वक्त कहा हो तो राजा सोच में पढ़ गया, जमीन पर होते हुए जमीन पर नहीं हूँ क्योंकि एक पैर घोड़े पर था, और घोड़े पर होते हुए घोड़े पर भी नहीं तब अश्टावकर ने कहा यही तो जीवन मुक्ति का ग्यान है कि गर ग्रहस्त में रहते हुए उससे निरलिपतर हो तो जमीन पर होते हुए जमीन पर नहीं घोडे पर होते हुए घोडे पर नहीं ग्रहस्त में रहते हुए ग्रहस्त में नहीं, यानि ग्रहस्त का कीचड़ हमारे जीवन को स्पर्ष न करें, तो उसी को कहा जाता सेकंड में जीवन मुक्ती का अनुभू करना. आज की मुरली से पहले गीत बजा है, यह वक्त जा रहा है। जैसे राजा जनक का मिसाल है, उनका नाम जनक था, परंतु भविश्य में वही अनुजनक बनता है। जनक के लिए कहते हैं, कि उन्हें एक सेकंड में जीवन मुक्ती मिली, लेकिन जीवन मुक्ती तो सत्युक्त रेता में कहेंगे। लेकिन उसका अनुभव सत्युक्त रेता में नहीं है, उसका अनुभव यहां करना है। जिस तरह कोई व्यक्ति गहरी नीन में सो जाता है। तो जिस वक्त वो गहरी नीन में है, उस वक्त उसको गहरी नीन का अनुभव नहीं है। उठने के बाद जिब उसको कोई कहता है, आज तो बड़ी गहरी नीन सोए, इतना ढोल नगाड़े बचते हुए गए और अफिर भी जागे नहीं, तब कहेंगे अच्छा, सच मुच ऐसा होगा, नहीं तो मेरी नीन तो बड़ी कच्ची है, तेकिन आज पता ही नहीं चला। तो गहरी नीन का अनुभव कब होता है, जब नीन से उठ जाते तब, ठीक इसी तरह जीवन मुक्त स्थिती में जीवन मुक्ति का अनुभव नहीं, अर्थात सत्यु प्रेता में उसका अनुभव नहीं, क्यों क्योंकि वहाँ कोई बंधन है ही नहीं, किसी को बंधन का अनुभव किये हुए है, तो अब जीवन मुक्त स्थिती का अनुभव गी है, तो इसलिए कहा, बाबा ने जीवन मुक्ति तो सत्यूक त्रेता में कहेंगे, गुरु लोग कान में मंत्र देते हैं, उसे वशी करण मंत्र भी कहते हैं, वे तो सब मंत्र देते हैं, लेकिन तुम उन्हें मिलता है महा मंतर, जीवन मुक्ती का मंतर, ये मंत्र कौन देते हैं? ब्रंहा कुमार कुमारियां, उन्हें ये मंतर कहां से मिला? उस सत्गुरु से, सरवत्तम तो एक ही बाप है, फिर तुम बच्चे सरवत्तम बनते हो, उनमें सर्वोत्तम गुरु होते हैं तुम भी सत्गुरु के बच्चे गुरु हो गिता सुनाने वाले को भी गुरु कहा जाता है नंबरवार तो होते ही है तुम भी सत्गुरु के बच्चे सत्गुरु हो तुम कभी इश्वर के बारे में जूठ नहीं बोलते हैं बाबा कहे तुम कभी इश्वर के बारे में जूठ नहीं बोलते हो क्यों? क्योंकि इश्वर का सत्य परीचे हमें है पहले पहले तो तुम पवित्रता के उपर ही समझाते हो कि बाप से प्रतिग्या करो हम कभी भी विकार में नहीं जाएंगे जूट आदी न बोलना ये तो common बात है जूट तो बहुतों से निकलते रहती है पर यहां वह बात नहीं है यहां है पवित्रता की बात ग्रहस्त व्यवहर में रहते इस अंतीम जन्म में हम बाप से प्रतिग्या करते हैं कि हम कमलफूल समान पवित्र रहेंगे तो यहां पवित्र रहने की बात है कहेंगे यह तो बहुत उच मन्जिल है दुनिया के लोग सुनेंगे तो कहेंगे यह तो बहुत उच मन्जिल है यह तो हो नहीं सकता है उनके लिए असंभव प्रतीत होता है, तुम कहेंगे वहा, क्यों नहीं हो सकता है, ये तो गाया हुआ है, कमल, फूल, समान, पवित्र बनो, ये द्रिश्टान शास्त्रों में लिखा हुआ है, जरूर बाप नहीं ऐसी सिक्षा दी है, है भी भगवान वाच या ब्रामन वाच भगवान सबको नहीं सुनाते हैं, ब्रामन बच्चे ही सुनते हैं, ये बात तुम्हें सबको समझानी है, मूल बात है पवित्रता की, कमल, फूल, समान, पवित्र बनना है, जनक मिसल, वही जनक फिर अनुजनक बना, जैसे राधे, अनुराधे बनती है, कोई का नाम नारा तो भविश्य में अनुनारायन बनता है, यह accurate बात है, तो जो भी आते हैं, उनको समझाना पड़े, सुना तो है, सेकंड में जीवन मुक्ती, ग्रहस्त व्यावहार में रहते, उंच पद पाया जा सकता है, तो हम अनुभव से कहते हैं, कपोडा नहीं मारते हैं, भगवान वाच मुख्य बात समझाने है, भगवान सबका बाब है, जरूर जीवन मुक्ती दाता भी वही है, यह है प्रवरती मारग, बाबा के बच्चे सभी प्रवरती मारग वाले हैं, इसलिए बाबा कहे यह है प्रवरत्ती मार्ग, सन्यासियों का तो है ही निवरत्ती मार्ग, वो कभी राजयोग सिखला नहीं सकते, वो तो घरबार छोड़ भागने वाले हैं, वो यज्ञान दे नहीं सकते, यह है राजयोग, ग्रहस्त व्यवहर में रहते कमल फूल समान पव रहना है, सत्यूग में भारत पवित्र प्रवरत्ती मार्ग था, वाइसलेस दुनिया थी, राजाई में स्त्री पुरुष दोनों चाहिए, तो समझाना पड़ता है, हम अनुभवी है, ग्रहस्त व्यवहर में रहते कमल फूल समान पवित्र रह सकते हैं, हम जानते हैं कि पवित्र बन बाप द्वारा पवित्र दुनिया के मालिक बनते हैं, पवित्र प्रवरती मार्ग था, अब तो अपवित्र प्रवरती मार्ग है, यह दुनिया ही ब्रष्टाचारी है, वह स्रेष्टाचारी दुनिया थी, रावन ब्रष्टाचारी बनाते है राम श्रिष्टाचारी बनाते हैं आधा कल प्रावन राज्चे चलता है ब्रश्टाचारी दुनिया में भक्ति मार्ग है दान पुन्या आदी करते रहते हैं क्योंकि ब्रश्टाचार है समझते हैं मनुष्य जितना भक्ति, दान पुन्या करेंगे तो फिर भगवान मिलेगा भगवान की भक्ति करते हैं कहते हैं कि आकर हमको स्रेष्ट बनाओ भारत स्रेष्टाचारी था अभी नहीं है ब्रष्टाचारी ही स्रेष्टाचारी बनते हैं भारत की नई रचना की कहानी कोई जानते ही नहीं चित्रों के द्वारा अच्छी तरह समझाय जा सकता है ऐसे ऐसे चित्र बनाने पड़ेंगे हर एक सेंटर पर प्रदर्शनी के चित्र होने चाहिए बाबा डाइरेक्शन देते हैं बल लिख दे कि चित्र हमारे पास नहीं है तो बाबा डाइरेक्शन देंगे ये बनाओ फिर सब को भेजो तो सब के पास प्रदर्शनी हो जाएगी ये चित्र बहुत अर्थ सहीत है बाबा के एक एक चित्र में बहुत गहरा अर्थ समाया है पहले पहले ये बुद्धी में आना चाहिए के बाब के बच्चे है भगवान है स्वर्ग रचने वाला नर्ग का रचेता है रावन गोले के उपर दस सेरवाले रावन का चित्र बना दो स्वर्ग के गोले पर चतुर भुज लिख भी सकते हैं यह राम राजिय यह रावन राजिय इस समय रावन सर्वव्यापी है वहां हम राम सर्वव्यापी तो नहीं कह सकेंगे यहां रावर सरवयापी है लेकिन उसकी भेट में सत्योग में यह तो नहीं कह सकेंगे राम सरवयापी है गाया भी जाता है आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल फिर सुन्दर मेला कर दिया जब सत्गुरु मिला दलाल तो जरूर वो आएगा यह हिसाब कोई भी जानते नहीं है पहले पहले अलग हुए है देवी देवताओं की आत्मा है यह नौलेज है कोई को भी समझाना है आत्माओं का बाप तो है न अब है आत्मा अपने परमपिता परमात्मा का अक्यूपेशन बताओ क्या नहीं जानते हो ऐसा बच्चा तो होता ही नहीं जो बाप की ओक्यूपेशन को नहीं जानता हो भाबा कहे ऐसे विधी से समझाना है बाप बैठ समझाते हैं तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो मैं समझाता हूँ पहले पहले जो देवी देउता है वो इतने जन्म लेते हैं तो हिसाब करो दूसरे धर्म वाले कितने जन्म लेते होंगे सिद्ध कर बताना पड़े मैक्सिमम इतने है जार वृद्धी को पाता रहता है पहले पहले देवी देउता थे उन्हों के ही चौरासी जन्म कहे जाते हैं भारत की नौलेज है ना प्राचीन भारत की नौलेज किस ने दी यह भगवान ने दी है नौलेजफुल गौड फादर है ना ब्रह्मा को भी नौलेजफुल नहीं कहेंगे शिक्रिष्न को भी नहीं कहेंगे, शिक्रिष्न की महिमा अलग है, यह समझने की बड़ी ही clear knowledge है, बगवान तो सबका एक ही है, निराकार, परमपिता, परमात्मा, वह है रचेता, शिक्रिष्न तो है रचना, उच्टे उच्ट भगवान तो एक है न, सर्व यापी उनको कह नहीं सकते, भारत में उच्टे उच्ट ब्रेजिडन्ट, फिर नंबर वार और है, सबका occupation बताएंगे, ऐसे तू नहीं सब एक ही एक है, foul बाबा कहे, सबका occupation बताएंगे, ऐसे तू नहीं सब एक ही है, हरे एक आत्मा को अविनाशी पार्ट मिला हुआ है, यह सिद्ध करना है, आपस में राय कर सर्विस के प्लैन बनाने हैं, परन्तु जिसके लाइन क्लियर नहीं होगी, कोई विकार होगा, वा नाम रुप में फसा होगा, तो यह काम हो नहीं सकेगा, उस आत्मा से यह काम हो नहीं इसमें लाइन बड़ी कलियर चाहिए, रिजल्ट तो अंत में ही निकलेगी, अभी सबी नमबरवार हैं, मनुष्य कहते हैं, यह व्यास भगवान ने शास्तर बनाए, अब व्यास तो भगवान हो नहीं सकता, वास्तो में धर्म के शास्तर है ही चार, धर्म के शास्तर है ही एक माय बाप गीता, वर्सा उनसे ही मिलता है, मा द्वारा बाप से वर्सा मिलता है, मा द्वारा ही बाप से वर्सा मिलता है, गीता माता का बाप है रचेता, तो गीता द्वारा ही बाप ने प्राचीन सहज राजियों की नौलेज दी है, गीता तो भारत खंड का शास्त्र है, फिर इसलामी का धर्म शास्त्र अपना है, बुद्ध का अपना, कृष्चन का अपना है, गीता तो है सबका माईबाप, सबी धर्मों बालों ने भी सिक्षाएं कहां से प्राप्त की, गीता से ही प्राप्त की, इसलिए गीता को माईबाप करते हैं, बाकी शास्त्र है बाल बच्चे, वो बाद में निकले हैं, बाकी इतने वेद, उपनीशद, आदी ये सब किस धर्म के हैं, ये मालुम तो होना चाहिए, ये किसने उचारे, उससे कौन सा धर्म निकला, कोई धर्म तो है नहीं, पहले तो सिद्ध करना है कि गीता खंडन की हु जीवन चरित्र तो सबका अलग-अलग है, बाप कहते हैं सर्व धर्मान परित्यज मामेकम याद करो, परमात्मा आत्मा को कहते हैं, क्या कहते हैं, तुम अशरीरी बनो, मेरे को याद करो, अशरीरी बाप ही ये कह सकते हैं, अशरीरी बनो, मुझे याद करो, ये कौन कह सकत अशरीरी बाप ही यह कह सकते हैं, सन्यासी तो कह नहीं सकते, यह गीता के अक्षर है, सर्व धर्म वालों को कहते हैं, अशरीरी भव, अभी नाटक पूरा होता है, सबको मंत्र मिलता है, कि देह सहित, देह के सब संबन्त्याग मामेकम याद करो, तो तुम मेरे पास मुक्ती के बाद जीवन मुक्ती है जरूर, पद जीवन मुक्ती का है वाय मुक्ती, जो भी आते हैं, सतो, रजो, तमों से पास करते हैं, समझानी कितनी अच्छी है, परंतु बच्चे क्या करते हैं, एक कान से सुन, दूसरे कान से निकाल देते हैं, वैसे है बहुत सहज, तुम जग़ जग़ पर प्रदर्शनी करो, अकबारों में भी पढ़ जाए, हर्चा कर सकते हो, भल सब सुने, अकबार में तो जरू डालना है, बच्चों को बड़ा नशा रहना चाहिए, बाकी टाइम बहुत थोड़ा बचा है. अतिंद्रिय सुख की भासना गोप कोपियों से पूछो, काया हुआ है, ये गोपी वल्लब के गोप कोपियां है, गोप कोपियां न सत्यूग में न कल्यूग में होते हैं, वहां लक्षमी देवी, राधा देवी है, गोप कोपियां अभी है, गोपी वल्लब के बच्चे पोत पौत्रे पौत्रियां है, जरूर दादा भी होगा, दादा, बाबा और मम्मा, यह नई रचना हुई न, संगम पर, बाप कहते हैं मैं कल्प कल्प, कल्प के संगम युगे आता हूं, नई दुनिया मनाने, आसुरी संतान से तुम ईश्वरी संतान बने हो, फिर बनेंगे संतान, फिर क्षैत्रिय वैश शूद्र संतान बनेंगे, चौरासी जन्मों में, फिर साथ साथ व्रद्धी भी होती रहती है, जाड भी पूरा कंप्लीट चाहिए, प्रले भी नहीं होती है, भारत तो अविनाशी खंड है, भारत के बहुत महिमा करने है, भारत सब खंडों में स्रेश्ट है, विनाश कभी नहीं होता, परिवर्तन होता, विनाश कभी नहीं होता, अच्छा, मीठे मीठे सिकीलदे बच्चो प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार, और गुड मॉर्निंग, रुखानी बाप की, रुखानी बच्चो को नमस्ते, हम सब रु पर रात्रे क्लास है, और ये रात्रे क्लास है, 16 एप्रिल 1968 और 68, तुम रामन बच्चो बिगर, किसको भी ये पता नहीं है, कि संगम युग कब होता है, इस कल्प के संगम युग की महिमा बहुत है, बाप आकर राज युग सिखलाते हैं, सत्यू के लिए तो जरूर संगम युग ही आएगा, है भी मनुश्य, उनमें कोई कनिष्ट, कोई उत्तम है, उनके आगे महिमा गाते हैं, आप पुर्शोत्तम हो, हम कनिष्ट है, आपे ही बताते हैं, मैं ऐसा हूँ, ऐसा हूँ, अभी इस पुर्शोत्तम संगम युग को, तुम ब्राम्मन बिगर कोई भी नहीं जानते इनकी एडवर्टाइज कैसे करे जो मनुष्य को पता पड़े संगम युक पर भगवान ही आकर राज युक सिखलाते है तुम जानते हो हम राज युक सीख रहे है अभी ऐसी क्या युकती रचे जो मनुष्य को मालुम पड़े परन्तु होगा धीरे अभी समय पड़ा है बहुत गई थोड़ी रही थोड़ी की भी थोड़ी रही हम कहते हैं तो मनुष्य जल्दी पुर्शार्थ करे नई तो ज्यान सेकंड में मिलता है जिससे तुम उसी समय सेकंड में जीवन मुक्ती पालेंगे परन्तु तुम्हारे सिर पर आधा कल्प के पाप है वो थोड़ी सेकंड में कटेंगे इसमें तो टाइम लगता है मनुष्य समझते हैं अभी तो समय पड़ा है अभी हम ब्रह्मा कुमारियों के पास क्यों जाए लिट्रेचर से उल्टा भी उठा लेते हैं समझ में नहीं आता तो उल्टा उठा लेते हैं तकदीर में ही नहीं हैं तो उल्टा उठा लेते हैं तुम समझते हो यह पुर्शोत्तम बनने का यूग है कीरे जैसा गायन है न, फिर कम हो जाता है, गोल्डन एज, सिल्वर एज, यह संगम युग है, डाइमंड एज, सत्युग है, गोल्डन एज, यह तुम जानते हो, स्वर्ग से भी यह संगम अच्छा है, कीरे जैसा जन्म है, अमर लोक का गायन है न, फिर कम होता जाता है, यह तुम जानते हो, स्वर्ग से भी यह संगम अच्छा है, कीरे जैसा है, अमर लोक का गायन है न, फिर कम होता जाता है, तो यह भी लिख सकते हो, पुर्षोत्तम संगम युग है डाइमंड, सत्युग है ग डाइमंड, सत्यूग है गोल्डन, प्रेता है सिल्वर, यह भी तुम समझा सकते हो, संगम पर ही हम मनुष्य से देवता बनते हैं, आठ रत्न बनाते हैं न, तो डाइमंड को बीच में रखा जाता है, संगम का शो होता है, संगम यूग है ही हीरे जैसा, हीरे का मान संगम यूग पर है, योग आदी सिखलाते हैं, जिसको स्पिरिच्वल योग कहते हैं, परन्तु स्पिरिच्वल तो फादर ही है, रुहानी फादर और रुहानी नौलेज संगम पर ही मिलती है, मनुष्य जिन में देह अहंकार है, वो इतना जल्दी कैसे मानेंगे, गरीब आदी को समझाय जाता है, तो यह भी लिखना है, संगम यूग इस डाइमड, उनकी आयू इतने, सत्य गोल्डनेश तो उनकी आयू इतने, शास्त्रों में भी स्वास्तिका निकालते हैं, तो तुम बच्चों को भी यह याद रहे, तो कितनी खुशी रहे, स्टूडन्स को खुशी होती है न, स्टूडन्ट लाइफ इस ती बेस्ट लाइफ, यह तो सोर्स अफ इंकम है, यह है मनुष्य से देवता बनने की पाक्षाला, देवताएं तो विश्व के मालिक थे, यह भी तुमको मालुम है, तो अथा खुशी होनी चाहिए, इसलिए अति इंद्रियस सुख, गोपी वल्लब के गोप गोपियों से पूछो, टीचर अंत तक पढ़ाते हैं, तो उनको अंत तक याद करना चाहिए, भगवान पढ़ाते हैं, और फिर भगवान साथ भी ले जाएंगे, पुकारते भी है, लिबरेटर गाइड, दुख से छुडा सत्यूग में दुख होता ही नहीं, कहते हैं विश्व में शांती हो, बोलो आगे कब थी, वह कौन सा यूग था, इसको पता नहीं है, राम राज्य सत्यूग, रावन राज्य कलिव, यह तो जानती हो न, बच्चों को अनुभव सुनाना चाहिए, बस क्या सुनाओ दिल की बात, बेहत का बाप, बेहत की बाच्चाई देने वाला मिला, और क्या नुभव सुनाओ, ऐसे बाबा कहे, तुम्हें लोगों को बताना है, और कोई बात ही नहीं, इन जैसी खुशी और कोई होती नहीं, कोई को भी किसी से, रूट कर वास्तों में घर में नहीं बैठना च यह जैसे अपनी तकदीर से रूठना है, पढ़ाई से रूठा, तो क्या सिखेंगे, बाप को पढ़ाना ही है ब्रह्मा द्वारा, तो एक दो से कभी रूठना नहीं चाहिए, यह माया, यग्य में असुरों के विग्न तो पढ़ते हैं न, दावा कहिए तो पढ़ने ही है, अच्छा, मीठे मीठे रूहानी बच्चो प्रती, रूहानी बाप वा दादा का याद प्यार, गुड नाइट, रूहानी बच्चो को रूहानी बाप की नमस्ते, आज की मुली से धाना के लिए मुख्य सार है, पहली पॉइंट, बाप जो सुनाते हैं, वो एक कान से सुन, दूसरे से निकालना नहीं है, ज्यान के नशे में रह, अतींद्रिय सुख का हनुभो करना है, दूसरी पॉइंट, सभी को सेकंड में मुक्ती जीवन मुक्ती का अधिकार देने के लिए, यही महामंत्र सुनाना है, कि दे सहित दे के सब संबंदों को त्याग, बाप को आज का बाप दादा का मदुर वर्दान हम बच्चों के प्रती है, क्लियर बुद्धी द्वारा हर बात को परख कर या थार्थ निर्णई करने वाले सफलता मूरत भवा, क्लियर बुद्धी द्वारा हर बात को परख कर या थार्थ निर्णई करने वाले सफलता मूरत भवा, जितनी बुद्धी क्लियर है, उतनी परखने की शक्ती प्राक्त होती है, ज्यादा बाते सोचने के बजाए एक बाप की याद में रहो, बाप से क्लियर रहो तो हर बात को सहज ही परख कर या थार्थ नेर्णई कर सकेंगे जिस समय जैसी परिस्थिती, जैसा संपर्क संबन्ध वाले का मूर उसी समय पर उस प्रमाण चलना, उसको परख कर नेर्णई लेना यह भी बहुत बड़ी शक्ती है, जो सफलता मूरत बना देती है आज का स्लोगन है, ज्यान सूरिय बाप के साथ लकी सितारे वह है, जो जग से अंदकार को मिटाने वाले हैं, अंदकार में आने वाले नहीं अच्छा, ओम शाम